पांच लाग युवाओ को प्रती साल नौकरी देने का आपने वादा किया था मैं आपसे लिस्ट मांगने आया हूँ जराब 25 लाग युवाओ तो छोड़ो पांच लाग का भी लिस्ट आप गोशित कर दो युवाओ आपको ढूंड रहा है चुनाओ में मैदान में जाईए तो मालूम पड़ेगा कितना अक्रोशित है मुझे ठीक याद है मैं भी चुनाओ के प्रचार में था आपने कहा था साला ना पांच लाग युवाओ को नौकरी नहीं दूँगा तो पत से इस्तिफा दे दूँगा इस्तिफा छोड़िये जेल में जाने के कारण पत छोड़ना पड़ा चंपई सोरेंट जी को हटा कर फिर से आप तो वापीस बैट गए युवाओ को किया हुआ वादा आपने नदर अंजा किया है धेर सारे पेपर लिख हुए 11th Mass का पेपर लिख हो गाया डिप्लोमा का पेपर लिख हो गाया असिस्टन्ट लेब के पेपर टेक्निशन के पेपर लिख हो गए नगरपालिका की भरती का पेपर लिख हुआ ग्रेजुएट लेवल का पेपर लिख हो गाया और JPSC का सामान्य भरती का पेपर भी लिख हो गाया GAC का 12V क्लास का Physics और Biology का पेपर भी लिख हो गाया आपके संरक्षन में पेपर लीक माप्याओं ने इस राज्य के युवाओं के भविश्य को बर्बाद किया है मगर मैं आज कह कर जाता हूँ जारखन वासियों को कि ये पेपर लीक जितने हुए वो पाश्ट हो गया भाद पास सरकार बना दीजे पेपर लीक करने वालों को हम उल्टा लटका कर सीधा करने का काम करेंगे और एक पारदर्सी भरती की व्योस्ता भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी मैंने जैसे जारखन सरकार ने तुरुष्ट्री करण की अती कर दी है लोहर दगा में कावडियों पर हमला होता है राम नौमी के जुलूस में किर्टन बजन गाने पर प्रतिबंद रख दिया जाता है सिहंबू में बड़े पैमाने पर राम नौमी के जुलूस पर पत्रा होता है साहीव गंज में मंदिरों को नुकसान पहुचा है पड़ता जाता है जमसेदपूर में हिंसक नारे लगा कर हिंदू जार्खन छोडों के नारे लगते हैं सर माना चाहिए आपको, आपको सर माना चाहिए मैं आज फिर से कहता हूँ यहाँ पर एक ऐसा कानून का राज होगा जिसमें इस प्रकार की हिमाकत करने वालों की जगे कानून के माध्यम से जहल की जलाखों के पीछे होगी कोई ऐसी हिमत नहीं कर पाएगा और बांगलादेशी गुस्पेटियों के माध्यम से जो जमीन को हडप लिया गया है इसको भी हम मुप्त करेंगे हैमन सोरेन सरकार वादा खिलापी की सरकार रही है पांच लाख नौकरिया देने का वादा फूस हो गया सनातक बेरोजगारों को पांच अजार का भत्था देना था अब तक नहीं मिला सनातक उत्तर बेरोजगारों को साथ अजार का बेकारी भत्था देना था वो भी नहीं दिया हर गरिब को बहत्तर अजार उप्या खटा खटा खट देना था वो भी नहीं हुआ विद्वाओं को पचीस सो का पैंसन देना था, वो भी नहीं हुआ, चुला बत्था देने का वादा भी नहीं हुआ, नव विवाईत बहन बेटी को 51,000 रुपया देना था, वो भी नहीं हुआ, और आधारकार पर 50,000 का रून देना था, वो भी नहीं हुआ हमन्त उसमें से कुछ संकल मैं जरूर पढ़ना चाहूंगा सबसे पहले माताओ बेहनों के लिए गोगो दिदी योधना के माध्यम से हर महिने की 11 तारिक को आपके बैंक एकाउंट में 200 रूपिया भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करें दिपावली और रक्षाबंदन में एक-एक गैस का सिलिंडर फ्री देंगे और 500 रूपिय की उच्चत्तम किमत पर गैस का सिलिंडर बेहनों को दिया जाएगा किसी को ज्यादा पैसा दें पांच वर्ष के भीतर जार्खन के युवाओ के लिए 5 लाख रोजगारों का हम सुरुजन करेंगे यह भारतिय जन्ता पार्टी का वादा है जार्खन के युवाओ आप इसको हैमंत का वादा मत कहना पांच वर्स पुरा होने के पहले मैं खुद आऊंगा और पांच लाख रोजगार का हिसाब जारकन की जनता के बीच में देखर जाएंगे दो लाख सतासी अजार पांग सो करीब करीब तीन लाख सरकारी पद निस्पस और पारदर्सी तरीके से इसकी भरती की जाएंगी युवा को हम रोजगारी के अवसर प्रदान करेंगे हम जारकन में हर्सनातक उत्तर युवा जो अपनी केरियर बनाने के लिए संगर्स रत है उसको हर महिने दे दो हजार रूपिया युवा साथी भत्ता देंगे ये दो हजार रूपिया आपकी समस्या का समादान नहीं कर सकता है वगर आपको रोजगारी प्राप्त करने के लिए जो संगर्स करना पड़ता है वो तो कम से कम आपके माता-पिता के साथ नर लेना पड़े इस सनमान ये भी फुलो जानो ये सभी देश के वीर नायकों को नमन करकर मेरी बात की शुरुवात करना चाहता हूं। बायो बैनो जार्खन का ये चुनाव नकेवल सरकार बदलने का चुनाव है। जार्खन का ये चुनाव, जार्खन का भविश्य सुनिष्चीत करने का चुनाव है जार्खन की महान जन्ता ने ताई करना है कि आकंठ ब्रश्टाचार में डूबी हुई सरकार चाहिए या विकास के रास्ते पर मोदी जी के नेत्रूत में चलती हुई भाजपा सरकार चाहिए गुसपैट कराकर जारखन की असमिता रोटी, बेटी, माटी तिनों को खत्रे में डालने वाली सरकार चाहिए या परिंदा भी पेर न मार सके ऐसी सरहत की सुरक्षा करने वाली भारतिय जनता पार्टी की सरकार चाहिए बेरोजगारी से त्रस्त विवा, पेपर लिग से त्रस्त विवा, आज भाजपा में आसा की दुरूष्टी से अपना भविश्य ढून रहे हैं और भ्रष्टाचार से गरीबों का विकास का धन अपने चेले चपाटों में बांटने वाली सरकार की जगह, गरीब कल्यान करने वाली सरकार को भी जारखन की जनता ढून रहे हैं और भाईयों बेनों इसलिए भारतिय जनता पार्टी आज एक चुनावी संकल्प पत्र लेकर आई है, जब मैं संकल्प पत्रक सब्द का प्रयोक करता हूं तब भारतिय जनता पार्टी बाकी सारी पार्टियों से अलग पड़ती है, क्योंकि भारतिय जनता पार्टी देश इसकी राजनिती में अखेली ऐसी पार्टी है, जो कहती है वोग करती है। मारी राज्य स़रकारों का इत्याश है। जब जब भार्तिये जंता पार्टी सत्ता में आई, हमने लिये गए सबी संकल्पों को पूरा किया है यह हमारा ट्रेक रेकोर्ड है और इसलिए हमारे संकल्प पत्रको जारखन की जनता विशेजकर पिछड़ावर्ग गरीब आदिवासी दलीत और सहर के लोग बड़ी आसा के साथ बड़ी उम्मीद के साथ इसकी राह देख रहे हैं वो चाहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी के संकल्प में उनकी उम्मीदों की आसाओं का प्रतिगोश हो और इसलिए भारतिय जनता पार्टी ने करोडों जारखंड वासियों से चर्चा करकर इस संकल्प पत्र की रचना की है इस संकल्प पत्र केवल भारतिय जनता पार्टी का नहीं ह करोडो जारखंड वासियों की आसाव और उम्मीदू का प्रतिगोश है करोडो जारखंड वासि जो अपनी धरोहर की सुरक्षा करने के लिए खुरुत निश्च चाही है इसका प्रतिगोश इस संकल्प में है कुशासन और ब्रश्टाचार का अंत करने की इनकी जो इच्छा है इसका प्रतिगोश इस संकल्प पत्र में है घरीब कल्यान इसका प्रतिगोश इस संकल्प पत्र में दिखाई पड़ता है और देश की सिमाओ की सुरक्षा और आदिवासियों की भुमी बेटी और रोटी की सुरक्षा इसका भी प्रतिगोश इस संकल्पत्र में अधपई जी ने बनाया था और जार्खंड को सवारने का काम हमारे नेताव और देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया, परंतु पांस साल पहले यहाँ पर एक एहमंद सोरेन की सरकार आई, जिसने मोदी जी ने डबल एंजिन की सरकार के माध्यम से सुरी की विकास की योजनाओं को ढप करकर रख दिया और आज भारतिय जनता पार्टी फिर से नई उम्मीद के साथ जार्खन की जनता के पास जा रहे हैं हम कि हम जार्खन के विकास के लिए काम करेंगे, हम जार्खन की सुरक्सा के लिए काम करेंगे, हम ब्रश्टाचार का संपूर् मुलन करेंगे और विकास के रास्ते पर जार्खन को दुरुत गती से बढ़ाना चाहेंगे आज मैं यहां आया हूँ तब मैं निश्चित रूप से कहना चाहता हूँ कि हैमन सोरेन की सरकार के समय में जार्खन का आदिवासी सुरक्षित नहीं रहा है संथाल परगना में आद अगर समय रहते रोकी नहीं जाती तो ना जार्खन की संस्कूर्थी बचेगी ना जार्खन की रोजगारी बचेगी ना जार्खन की भुमी बचेगी ना बेटियां भी सुरक्षित होगी इसलिए भारतिये जनता पार्टी माटी रोटी और बेटी को सुरक्षित करने का एक रोटी बेटी के साथ आदिवासी सन्मान के साथ जोड़ कर आगे बढ़ाने का फैसला किया है 15 नवंबर को मोदी जी ने जन जातिये गवरव दिवस मनाने का हमेशा के लिए नेने किया और बीरसा मुंड्या की देड़ सोवी जहनती को पूरा देश आदिवासी गवरव वर्ष के रूप में मनाएगा समाज के पिछड़े वर्ग को भी हमने सन्मानित करने का काम किया है अब तक काका साहिब कालेल कर कमिशन से लेकर मंडल आयोक कॉंग्रेस का इतियास रहा है कॉंग्रेस पिछड़ा वर्ग की विरोधी पाटी रही है इन्होंने कभी भी पिछड़ा वर्ग के आरक्षन के लिए कुछ नहीं किया है पिछड़ा वर्ग के सन्मान के लिए नहीं किया। द्रवपदी मुर्मू संथाल की ही बिटिया आज देश के आदिवासी पहले राष्टरपती बनने का गवरोव प्राप्त की है। द्रवपदी जी जारखंड की ही राज्यपाल हुआ करती थी और पहली आदिवासी राष्टरपती बनने का उनको गवरोवी मिला है। मोदी सरकार ने जारखन के विकास के लिए सरकार चाहे किसी की भी रही हो मोदी सरकार ने धेर सारे काम किये हैं अभी अभी हैमन जी का एक बाशन देखकर मुझे हसी आती थी वो मोदी जी से एक लाग करवो डूपी का हिसाब माग रहे थे हैं है मन बाबू मैं हिसाब लेकर आया हूँ अगर हिम्मत है तो इसका जवाब जारखन की जनता को दीजेगा जिस कॉंग्रेस की गोदी में आप बैठे जिस लालू प्रसाद की गोदी में आप बैठे यूपीए की सरकार थी 2004 से 2014 तक यूपीए सरकार ने डिवॉलिशन फंड औ आप आंकड़ा जारी करें मुझे मालूम है कि आप आंकड़ा जारी नहीं करोगे इसलिए मैं ही कर देता हूँ दस साल में जार्खन को सुरिप 84,000 करोड रुपिया देने का काम यूपीए सरकार ने 2004 से 2014 के बीच में किया और मोदी जी ने 2014 से 24 के बीच में 84,000 करोड के सामन तीन लाख आठ जार करोड रूपया मोधी जी ने देने का काम जवाब आपको देना है है मनसोरण जी भारतिय जनता पार्टी को नहीं देना है ये तीन लाख असी हजार करोड के अलावे इंफ्रस्ट्रक्चर के विकास के लिए 15,000 करोड रूपया सडक निर्मान के लिए और 65,000 करोड रूपया रेलवे के विकास के लिए देने का काम भारतिय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने किया है मैं आज कहना आया हूँ 57 पुराने स्टेशनों का पुनर विकास मोदी जी के नित्रुतों में जारखन के हो रहा है 9 वंदे भारत ट्रेनों का संचालन हो रहा है राची जमसेदपूर इंटर कोरिडोर बन रहा है देवधर, बोकारो और जमसेदपूर में हवाई अड़ो का विकास और निर्मान हुआ है और सबका साथ सबका विकास के सुत्र के साथ बिर्शा मुंडा के गाउं में देश का प्रदानमंत्री पहली बार जाकर धरती आबा को प्रणाम करने का काम करने जबाब तो आपको देना है आईसमान भारत योधना जारखंड से मोदी जिने लौंज की देश बर के गरीबों का कल्यान करने वाली रोजगार देने वाली मूद्रा योधना एक छोटे से जारखंड से मोदी जिने लौंज की और पी-म जन्वन योधना जो सालों से आई-ाई-ाई-टी का उद्गाटन इसी आदारसिला रखी गई और बाबा बाईदनात के धाम को प्रसाद योधना के तहट लेने का काम किया गया सत्रा जिलो में विश्व कर्मा योधना से कौसल और वित्तिय मदद मिल रही है और धेर सारे काम उज्वला योधना आईश्यमान भारत योधना के माध्यम थे इसी तर्च पर देश के साथ करोड गरीवों घर, बिजली, सोचालय, पांच लाग का पूरा विमा, गैस का सिलिंडर और पांच किलो तक अनाज देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है मैं जारखंड की जनता को बताना चाहता हूं कि इसमें सबसे बड़ा बेनिफिसरी अगर कोई एक राज्य है तो हमारा जारखंड है जारखंड की 70 प्रतिसत आबादी को इस सारे लाब देने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया पांस साल तक जो हैमन सोरेंड सरकार चली वो सरकार ने धेर सारे ऐसे काम किये जिससे जारखंड की जनता आज उमता गई है महिलाओ का अपमान महिलाओ की दूर्दसा इसके सारे रेकोर्ड तोड़ने का काम हैमन सोरेंड सरकार ने किया है जारखन में नाबालिक लड़कियों की तसकरी महिलाओं के अपरहन इसमें पूरे देश में दूसरे स्थान पर आज जारखन पाया जाता है और 17 की तुलना में देखे जब हमने सरकार छोड़ी महिलाओं के खिलाप अपरादों में 29 प्रतिसत की वृद्धी हुई है और बलातकार के मामलों में 42 प्रतिसत की वृद्धी स्रीमान हैमन सोरेन आपके कारेकाल में हुई है आप माताओं बेहनों की सुरक्सा करने के लिए विफल गए हूँ 50 लाग तक की महिलाओं की संपति की रजिस्ट्री हमारी सरकार एक रूपिय में करती थी आपने वो योजना भी बंद कर दी और हम फिर से वो योजना आज इंट्रिड्यूस करने चाह रहे हैं और हेमन सोरेन जी बाकी सारी चीजों का जवाब मत दीजिए सिर्फ अंकीता हत्याकान का जवाब दे दीजिएगा तो भी जारखन की माताओं बेनों को मन में सुकून की प्राप देजिए कि क्जारों लाखों की संक्या में जारखन की बेटियां दूसरी साधी तिसरी साधी करकर एक घुस पेठिये उनके अधिकारों का हनन कर रहे हैं और आप वाट बेंक की लालच में चुप बेठों उनके पास से बेट लेकर उनकी संपती हड़प करने का एक सड़ी अंत्र एक हाई कोट इसका संग्यान लेती है, एक ओडर करती है, कि घुस पेठियों को चिनीद करिए, इनको डिलीट करिए, डिटेक्ट करिए, और डिपोर्ट करिए, जारखंड सरकार ना बोलती है, हैमन सुरेन आप बचा नहीं पाओगे, जारखंड में भारतिय जनता पार्टी की सर इनकी नीन सोना बंद कर दो, भादपा सरकार आएगी, एक भेट से, दान से, जमीन हडपाने का कानून हम लाएंगे, इसको प्रतिबंदित करेंगे, और उसको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से लाकर, जिन महिलाओं का भूमी गया है, उनको फीर से वो महिलाओं के ना आपने वादा किया था, मैं आपसे लिस्ट मांगने आया हूँ, जराब 25 लाक युवाओं तो छोड़ो, 5 लाक का भी लिस्ट आप घोशित कर दो, युवाओं आपको ढूंड रहा है, चुनाओं में मैदान में जाये तो मालूम पड़ेगा, कितना अक्रोशित है, मुझे ठीक याद है, मैं भी चुनाओं के प्रचार में था, आपने कहा था, साला ना 5 लाक युवाओं को नौकरी नहीं दूँगा, तो पत से इस्तिफा दे दूँगा, इस्तिफा छोड़िये, जेल में जाने के कारण पत छोड़ना पड़ा, चंपई सोरेंट जी को हटा कर फिर से आप तो वापिस बैठ गए, युवाओं को किया हुआ वादा, आपने नदर अंजार किया है, धेर सारे पेपर लिख हुए, 11th Mass का पेपर लिख हो गाया, डिप्लोमा का पेपर लिख हो गाया, असिस्टंट लेब के पेपर, टेक्निशन के पेपर लिख हो गाया, नगर अरवी क्लास का फिजिक्स और बायलोजी का पेपर भी लिख हो गाया, आपके संरक्षन में पेपर लिख माप्याओं ने इस राज्य के युवाओं के भविश्य को बरबाद किया है, मगर मैं आज कह कर जाता हूँ जारखन वासियों को, कि ये पेपर लिख जितने हुए, वो पाश्ट हो गया, भाद पाश सरकार बना दीजे, पेपर लिख करने वालों को हम उल्टा लटका कर सीधा करने का काम करेंगे, और एक पारदर्सी भरती की व्योस्ता भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी, मैंने जैसे कहा ऐसे, गुस पेठियों को आपने पना दी है गुस पेठियों में आपको अपकी वोट बैंक दिखाई पड़ी, आप आपकी धुन में मस्त हो, इस राज्य में आदिवासियों की संख्या गुस पेठ के कारण घट रही है, डाइमोग्राफी बदल रही है, और नियायल है जब आपको गुहार करता है तब भी आप डिना में आज जाते हो, मैं आज जानखड की जारखण की जनता को कहना चाहता हूँ, तुरुष्टी करण की राजनिती को बंद करकर सारे गुस पेठियों को चून चून कर भारतिय जनता पार्टी की सरकार जारखण के बाहर निकालेगी और परिंता भी पैरनर मार पाए, इस त पोटी, बेटी और माटी तीनों का संडक्षन करने का काम करने हैं। जारखण छोड़ों के नारे लगते हैं। सर माना चाहिए आपको, आपको सर माना चाहिए। मैं आज फिर से कहता हूँ, यहाँ पर एक ऐसा कानून का राज होगा, जिसमें इस प्रकार की हिमाकत करने वालों की जगे, कानून के माध्यम से जहल की जलाखों के पीछे होगी कोई ऐसी हिम्मत नहीं कर पाएगा। और बांगलादेशी गुस्पेटियों के माध्यम से जो जमीन को हडप लिया गया है, इसको भी हम मुप्त करेंगे। वो भी नहीं हुआ, विद्वाओं को पचीस सो का पैंसन देना था, वो भी नहीं हुआ, चुला बत्था देने का वादा भी नहीं हुआ, नव विवाईत बहन बेटी को 51,000 रुपया देना था, वो भी नहीं हुआ, और आधारकार पर 50,000 का रून देना था, वो भी नहीं ह हैमंत बाबु किस मूझ से आप युवाओं से गरिबों से विद्वाओं से माताओं से वोट मांगने जाओगे मैं तो समझी नहीं सकता मगर आप जारखन की जनता को मालूम पड़ गाया है कि हैमंत बाबु के सब्दकोस के अंदर सर्म नाम की कोई चीज नहीं है वो आज भी बड़े सौक से अपनी पत्नी के साथ वोट मांगने जाते हैं मगर हैमंत बाबु आपको जारखन की जनता पहचान गई है अंति मुद्दा करपसन का है मैं आज मेरे स्टड़ी के आधार पर विश्वाज से कह सकता हूं कि पूरे देश में सबसे ज्यादा करप सरकार अगर कोई एक प्रदेश में है तो जारखन में हैं इन्होंने इंतिहा कर दी है करपसर की मैं जारखन की जनता को पूछना चाहता हूं जारखन में है कोई भी व्यक्ति ऐसा जिसने साड़े तिन सो करोड एक साप नेखे हूँ एक इनके घटबंदन के MP के घर से 3.5 करोड पकड़े जाते हैं आलम के घर से 20 करोड से ज़्यादा रकम पकड़ी जाती है मसीन लाए जाते हैं नौट गिनने के वो भी गरम हो जाते हैं पैसा उठा कर ले जाने के लिए टेंपो ले जाना पड़ता है एतना तो पकड़ा गया है बाकी का आपका गटबंदन खा गया यह किसका पैसा है यह पैसा गरीब आदिवासी का है पिछड़ा वर्क की गरीब माता का है पिछड़ा वर्क के गरीब युवा का है अगर ये सारा पैसा आपने करप्षन के माध्यम से आपके चेले चपाटों में बाटा न होता तो आज जार्खंड विक्सित राज्य बन चुका होता भाईयों बेनों जार्खंड एक ऐसा राज्य है जिस राज्य में एक ऐसा राज्य है जो देश का सबसे समरूद राज्य है मैं बेजिजग कह सकता हूँ, जारखंड देश का सबसे समरूद राजे, क्योंकि धर्ती माता के नीचे इतना खनीच संपधा पड़ा है, जिसका मुल्य कोई लगा ही नहीं सकता मगर जार्खंड देश का समरूत राज्य है जार्खंडी देश का सबसे गरीब नागरीक है और यह जो हुआ है वो हैमन सोरेन की सरकार और इनकी नितियों के कारण हुआ है भायो बैनों इस सारी दूइदा से बाहर निकलने के लिए हम हमारा गोशना पत्र संकल्प के रूप में आपके सामने लेकर आए हैं इस संकल्प पत्र उसमें से कुछ संकल्प मैं जरूर पढ़ना चाहूंगा सबसे पहले माता ओ बैनों के लिए गोगो दिदी योधना के माध्यम से हर महिने की 11 तारिक को आपके बैंक एकाउंट में 2100 रूपया भारतिय जनता पार्टी की सरकार करें दिपावली और रक्षा बंदन में एक-एक गैस का सिलिंडर फ्री देंगे और 500 रूपय की उच्चतम कीमत पर गैस का सिलिंडर बेहनों को दिया जाएगा किसी को ज्यादा पैसा दें पांच वर्स के भीतर जार्खन के युवाओ के लिए पांच लाख रोजगारों का हम सुरुजन करेंगे यह भारतिय जनता पार्टी का बादा है ज्यार्खन के युवाओ आप इसको हमन का वादा मत कहना पांच वर्स पुरा होने के पहले मैं खुद आऊंगा और पांच लाख रोजगार का हिसाब ज्यार्खन की जनता के बीच में देखर जाएगा दो लाख सतासी अजार पांक सो करिब करिब तीन लाथ सरकारी पद निश्पस और पारदरसी तरीके से इसकी भरती की जाएगी और इसका परिक्षा का एक समय की भार्षिक कैलेंडर भारतिय जनता पार्टी की सरकार जारी करेगी और हर साल जैसे मैंने पांच लाग कहा हर साल एक लाग जारखंडी युवा को हम रोजगारी के अवसर प्रदान करेंगे हम जारखंड में हर सनातक उत्तर युवा जो अपनी केरियर बनाने के लिए संघर्ष रत है उसको हर महिने दो हजार रूपिया युवा साथी भथा देंगे यह दो हजार रूपिया आपकी समश्या का समाधान नहीं कर सकता है वगर आपको रोजगारी प्राप्त करने के लिए जो संघर्ष करना पड़ता है वो तो कम से कम आपके माता पिता के साथ नद लेना पड़े इस अंमान आपका करने के लिए 2000 रुपिया हम प्रती माह आपको देंगे हम जारखन मुक्ति मुर्चा की सरकार में कुशाशन के कारण आवास नहीं मिल पाया है हम वादा करते हैं हर गरीब को 5 साल में पक्का मकान पूरा करने का वादा भारतिय जनता पार्टी की सरकार करें 21 लाख घर पीएम आवास का और यह जो आपकी निश्कर्मन याता के कारण नहीं हुआ है उसको हम तूरंत पूरा करेंगे जारखन में सरकारी पदों की नियुक्ति में पारदर सिता और अभ्यर्थियों को न्याइस देंगे न केवल भविश्य के लिए पूराने जो पेपर म माफ्या है CBI जांच कराकर SIT की जांच कराकर उनको जेल में डालने का काम भारतिय जनता पार्टी की नई बनने वाली सरकार करेगी हम अवेद घुस्पेट को रोकेंगे और सक्त कानूनी प्रक्रिया सुनिश्चित करकर दान में जो भूमी हड़प करकर बैठे हैं वो सारी भूमी फिर से एक बार जार्खन की आदिवासी बेटियों के नाम पर करने का काम भारतिय जनता पार्टी करेंगे फिर से एक बार एक रुपियों की स्टांप डिटी योजना हम सुरू करेंगे बी एड नर्सिंग और अन्य व्यवसाई कारेकरमों में निशूल्क सिक्सा ज भारतिय जनता पार्टी की बनने वाली सरकार करेंगे हम जार्खन में विश्टापन से पहले पुनरवास सुनिश्चित करेंगे और सेवा निवरूत नयायदीश की अध्यक्सा में एक पुनरवास आयोग भी निश्चित करेंगे हम आदिवासी सन्मान और असमीता को समारक बनाएंगे, दुमका में सिद्धो कानो का समारक बनाएंगे, पलामु में निलांबर पितांबर का समारक बनाएंगे, लोहर दगा में बुधू भगत का समारक बनाएंगे, जगननातपुर में पोटो हो और गुमला में तेलंग खडिया का समारक बनाने का काम भारति जनता पार्टी की सरकार बनाएगे इसके साथ साथ विनोत बिहरी महतो बक्तर साय और भजन नाम बड़ाई का भीस मारक बनाकर सभी समाज का सनमान करने का काम हम करेंगे आज में एक अपपरचार हैमन सोरेन एंड कंपनी के द्वारा किया जा रहा है कि UCC आएगा तो आदिव पूर आएगा हमारी सरकार जारखन में UCC लाएगी मगर UCC से आदिवास्यों को पून तया हम बहार रखेंगे कोई आदिवासी के अधिकार और कानून को UCC से हम नहीं छेड़ेंगे मात्रूतव सुरक्साय योदना 6% किट और 21,000 की साहयता हम प्रदान करेंगे 10 नए मेडि अगर घर में 70 से ज्यादा आयुवारा बुजूर्ग है तो ये रासी को 15 लाग तक बढ़ाने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेंगे CHC, PHC और सरकारी अस्पतालों में हम 25,000 नए बेड उपलंप कराएंगे और ब्रश्टाचार के प्रती जीरो टॉलरंस की निती लागू करेंगे और जितना भी पैसा इंडी एलायंस वालों ने गमडिया गठबंदन ने खाया है इसकी SIT बना कर जांच करकर सारों को जहल की सलाकों के पीछे डालने का काम भारतिय जनता पार्टी की अवेद खनन को हम असंभव बनाएंगे 181 CM समवाद हल्प लाइन जो हैमन बाबु ने बन करी है उसको हम चालू करेंगे पंचायती राज विवस्ता को ससक्त बनाने के लिए मुख्याओ का मासिक विस्टन हम 5000 करेंगे और ओप्रेशन सुरक्सा के तहट 24 गंटा टोल फ्री हेल्प लाइन करेंगे और विसेश सहायता पुनरवास कोस की भी हम रचना करेंगे जो हमारी बेटियों को सुरक्सित करेंगा जारखन को गव तसकरी से पून तया मुक्त करने का काम भारतिय जनता पार्टी करेंगी हम धान की खरीदी किसानों के लिए बड़ा अच्छी घोशना भारतिय जनता पार्टी लेकर आई है हर किसान का एक-एक दाना 31 सो रूपया क्विंटल के दाम पर हम खरीद करेंगे और 48 घंटे में किसान को फिमेंट देने का काम करेंगे पिछड़ा वर्क के लिए 27-37 आरक्षन करने के लिए हम किसी का भी आरक्षन कम करे बगैर पिछड़ा वर्क को सन्मान दिलाने के रास्ते भी ढूंडेंगे डाइमंड एक्सप्रेस वे बनाने का काम करेंगे और प्रधान मंत्री ग्राम सडक योधनाव के इंतहत 25,000 किलोमिटर छोटे मदले टोलों को भी समाहित करते हुए 25,000 किलोमिटर नए रोड बनाने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी सेट, नीट, IIT, IAS, JAS, बेंकिंग की कोचिन के लिए 20,000 की स्कॉलर्शिप और मुप्त प्रिमियम ओनलाइन पाठेकरम जारखन की भाजबास सरकार करेगी और उच अध्यान के लिए 10,000,000 रुपय तक की लोन का पूरा व्याज का बोज हमारी जारखन की सरकार निर्वान करेंगी देश के हर प्रमुक सहर में जारखन जो हार भवन स्थापित करेंगे जो जारखन के प्रवासियों को सस्ते दर पर अच्छी सुविदा के साथ अपने व्यवसाई के लिए रहने का काम करेंगे रूद, विध्वा और दिव्यां के पैंसन को हम 25,000 तक बढ़ाएंगे आदिवासी ब्लोक में प्रसंसकरण और भण्णारण केंडर स्थापित करेंगे बड़े आकार की लेंप्स का एक बड़ा जाल बुना जाएगा और पूरे वन उत्पा दोनों की खरिदी जिसकी सूची बहुत लंबी है बादपा की जारखन की सरकार करेंगे पेशा का क्रियान वेन सूनिस्चित करकर मुख्या और पंचायत राजसंस्ता को हम ससक्त बनाएंगे हम जारखन इंटर्सिप और स्किल ट्रेनिंग चालू करेंगे जो पांच लाग युवाओं के लिए एक लाग की वार्सिक वित्य सहायता के साथ काम करेंगा IIT को हब एंड स्पोक मॉडल के माध्यम से उन्नत करेंगे और हम प्रमुक देवी मंदिरों को जोडने वाले पांच देवी मंदिरों की भगवती सरकीट बनाएंगे बाबा वैदनात और बाबा वसुकिनात तीर्ट शित्र को हम एक दम अल्ट्रा मॉडरन सुविधाओं के साथ उसका विकास करने का काम करेंगे इको टूरिजम की हम राजदानी जार्खन को बनाएंगे और इसके साथ साथ मैं थोड़ी बात भासाओं के लिए भी करना चाहता हूं कि हम इतना सुनिस्चित करेंगे कि जार्खन के अंदर जितने भी बोली जाने वाली भासा है वो सारी भासाओं को हो मुंडारी, कुरूक, कुडमाली, भुमीज और सदरी को हम जार्खन राज्य की स्कूलों, विश्व विद्यालयों और सेक्षनिक संथाओं में इसका प्रयोग बढ़ाएंगे, इसमें से कुछ भासाओं को जार्खन की अधिकृत भासा भी बनाएंगे और पूरा प्रयास करेंगे कि आठवी अनुसुचि में इसमें से सारी भासा जाये, समाहीत हो जाये, इसका जार्खन सरकार पूरा प्रयास करेगी, इन भासाओं को विच्स्व विद्यालय में शिक्षा का माध्यम बनाने का भी हम प्रयास करेंगे, और आदिवासी भासाओं पर व्याकरण और सब्दकोस को तयार करने के लिए, हम खुर्मी भासा के लिए भी एक विद्वानों का समिती बनाएंगे भाई और बैनों इसके अलावे भी हमारे घोषना पत्र के अंदर धेर सारे वाद हैं हमने सिवराजी एहमन जी और प्रदेश सद्यक्जी ने पांच वादे किये जो प्रमुख वादे हैं ये पांच वादों के माध्यम से हम का सरवांगीन विकास करने के लिए कटिबद है मैं जारखन की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि 5 साल में ऐसा जारखन बनाएंगे कि जारखन में से किसी को भी मद्दूरी करने के लिए जारखन के बाहर नहीं जाना पड़ेगा जार्खन का युवा अपनी युवा पत्नी और बुड़े माबाप के साथ रेकर अपना जीवन ग्यापन कर पाएगा जार्खन के अंदर जो खनीच संपदा पड़ी है वो खनीच संपदा का पूरा उपयोग जार्खन के विकास के लिए होगा खनीच संपदा के अधार पर उद्योगों को लाकर हम रोजगारी को भी बढ़ाएंगे और खनीच संपदा के उद्खनन से आदिवासी कल्यान का जो काम इन्होंने प्रष्टाचार की बेट चड़ाया है उसको भी हम आगे बढ़ाएंगे अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ अटल जीने बड़े सपनों के साथ जारखन की रचना की थी 2014 में मोदी जीने डबल एंजिन की सरकार के माध्यम से जारखन को विकास के पट्री पर चड़ाया था ये 5 साल इनकी सरकार ने जारखन को भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, अ धुस्पेट का मध्यम बना है, और ये लोग कई सारे, कई सारे अपप्रचार करें, सहारा के लिए वो अपप्रचार करें, मैं पूछना चाहता हूँ, हैमन्त बाबु आपकी 10 साल सरकार रही, 4 से 14, क्या की आपने, अभी 5 साल आप सत्ता में रहे, सहारा के लिए क्या का र सहारा कोप्रेटि में, जितने भी वैद इन्वेस्टमेंट करने वाले नागरिक है, उसकी पाई पाई भार्तिय जनता पार्टी की सरकार वापिषते। सहारा कॉपरेटी में जितने भी वाइद इन्वेस्टमेंट करने वाले नागरिक है उसकी पाई पाई नहीं होगी। करण है आदिवासियों की आबादी को प्रोटिक करने का एक जरिया है। और मैं फिर से कहना चाहता हूं जो हमारी भूली भाली आदिवासी बेहनों से दूसरी तीसरी साधी करकर उनकी भूमी कपजा लिये हैं आपका समय समाप्त हुआ भाजपा सरकार बनते ही उल्टी घिनत की शुरू होगी सबको फुमी फिर से वो आदिवासी बच्ची को बेहन को मा को वापिस देनी पड़ेगी और घुषपेट हम रोग करेंगे मैं जारखन की जनता को अपील करना चाहता हूं कि आप सब एक बार मोदी जी के नारे पर मोदी जी की गैरंटी पर और डबल पत्र जो है इस सिर्फ वादे नहीं है एक एक संकल्फ हमारा पत्थर की लकीर है जो पूरा होगा और जारखन को हम फिर से एक बार समरूत बनाने के आंदोलंग में जूर जाएंगे आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद बंदे मादे